स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार, गुड इवनिंग, मैं हूं विक्रांत गुप्ता। आप जानते हैं कि Melbourne टेस्ट मैच 26 तारीख से खेला जाना है। टीम कल Melbourn पहुंच गई, टीम कल Melbourn पहुंच गई और आज से अब तीन दिन का आराम है Melbourn में खिलाड़ियों के लिए, क्योंकि इस टेस्ट मैच से पहले वो तीन दिन अभ्यास करेंगे, 23, 24 और 25। 26 से तो टेस्ट मैच है, लेकिन Melbourn से खबर बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है, क्योंकि पर्थ में जो हुआ भारत के साथ उसे देखते हुए ऑस्ट्रेलिया के जो खिलाड़ी हैं वो चाहते हैं कि Melbourn की जो ड्रॉप इन पिच है उसमें भी वो तेजी हो, उसमें भी वो उछाल हो, उस पर भी घास हो, क्योंकि वो समझ गए हैं कि भारत के बल्लेबाजों को अगर रोकना है तो फिर विकेटें ऐसी बनानी होंगी। पिछले साल जो Melbourn का टेस्ट मैच था, ड्रॉप इन पिच इतनी स्लो थी कि पांच दिन में सिर्फ 26 विकेटें गिरी थी, रेटिंग कम मिली थी उस विकेट को। इस बार तो कहते हैं कि क्यूरेटर ने भी कह दिया, हां जी गेंद उड़ेगा और खूब उड़ेगा, पिच पर घास छोड़ी जाएगी। यह खबर Melbourn से आ रही है। Boxing day test match Australia के क्रिकेट कैलेंडर का सबसे मशहूर टेस्ट मैच होता है, 26 तारीख को होता है, अस्सी हजार के करीब लोग आएंगे। लेकिन भारत तैयार है कि नहीं, बड़ा सवाल यही है। आपको आज Melbourn लेकर चलेंगे क्योंकि आकाश चोपड़ा हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट Melbourn पहुंच गए हैं और Melbourn से ही उनसे जानना है कि ताजा हालात क्या है। लेकिन आकाश, बातचीत से पहले यह तो देख लें कि वहां पर चल क्या रहा है। देखिए, हकीकत तो है कि जब आपने एडिलेड जीता था तो यह लग रहा था कि अब सीरीज जीतेंगे। अचानक से पर्थ में न सिर्फ नतीजा, जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया ने वापसी की, जिस तरह भारत के बल्लेबाजों ने फिर से दगा दिया, और उससे बड़ी बात मेरे लिहाज से एक बार फिर कैसे भारत की टीम चूक गई कंडीशंस को रीड करने में, ये आपको डराता है। क्योंकि Melbourn में जैसे क्यूरेटर आकाश कह रहे हैं कि भैया घास देंगे, घास देंगे, हार्ड विकेट देंगे, वो स्लोइश ड्रॉप इन पिच नहीं होगी। ये भारत के लिए अच्छी खबर नहीं है। लेकिन सवाल यही है कि क्या सब कुछ टॉस पर आ जाता है कि भैया जो टॉस जीतेगा वो चौथा बैटिंग नहीं करेगा और जो चौथा बैटिंग करेगा वो मैच हारेगा।
वेल, Melbourn में कुछ दिन के अंतराल इंतजार कहेंगे, उस आराम के बाद दोबारा टीम शुरुआत करेगी प्रैक्टिस करना, और क्या की जा सकती है उम्मीद। देखिए, अगर ऑस्ट्रेलियन आप मीडिया को देखेंगे, पढ़ेंगे, सुनेंगे तो लगेगा कि शायद ऑस्ट्रेलिया इस श्रृंखला को जीत चुका है, लेकिन सच्चाई ये है कि पिछले नौ महीने में पहला टेस्ट मैच जीते हैं ये, और एडिलेड भी हार के यहाँ पहुंचे थे। तो Melbourn में मुझे नहीं लगता कि भारतीय टीम वापसी नहीं कर सकती है। भारतीय टीम 100% वापसी कर सकती है। अगर आप इस बात को थोड़ा मद्देनजर रखें कि पिच कैसा खेलती है Melbourn की, एकदम सपाट हो गई है, बिल्कुल फ्लैट पिच हो जाती है ये, और इसमें ना ज़्यादा उछाल, ना ज़्यादा बाँव, ना ज़्यादा गति, ना ज़्यादा साइडवेज मूवमेंट। तो मेरे विचार में भारतीय बल्लेबाज भी अच्छा करेंगे और गेंदबाजी तो हमेशा से अच्छा करती आ ही रही है। तो पर्थ की हार के बाद शायद थोड़ा सा मनोबल हिला होगा, लेकिन मुझे लगता है कि विश्वास में कमी आएगी नहीं, क्योंकि भारतीय टीम बहुत ज़ोर से वापसी कर सकती है, ऐसा मेरा मानना है, ऐसा मेरा विश्वास है।
नहीं, ऐसा मानना और विश्वास हमारा भी है, लेकिन सच ये भी आकाश, जैसे आपने कहा विकेट थोड़ी बदल रही है। इस बार क्यूरेटर ने भी कहा है कि विकेट वो सपाट और वो टिपिकल ड्रॉप इन पिच नहीं होगी। खैर, आपने कहा कि बैट्समैन भी रन बनाएंगे, गेंदबाज भी अच्छा करेंगे, हो सकता है, लेकिन खुदा ना खास्ता अगर ये सब ना हुआ, अब देखिए आप वहां पहुंच गए हैं जहां पर अगर आप अगला टेस्ट मैच नहीं जीतते तो सीरीज नहीं जीत सकते। फिर विदेश में जाकर सीरीज जीतने का ऑस्ट्रेलिया में सपना जो है वो हकीकत में नहीं बदलता है। मुझे पता है बहुत जल्दी है, लेकिन चूंकि सुनील गावस्कर ने आज तक पर कहा कि इन केस भारत ये सीरीज नहीं जीत पाएगा अपनी गलतियों से, वही बार बार गलतियां रिपीट करते करते, क्या आप उनकी बात से सहमत हैं कि अगर ऐसा होता है तो फिर बीसीसीआई सिलेक्टर्स को ऊपर देखना पड़ेगा, टॉप को कैसे चेंज करना है? टॉप में तो कप्तान, आपके कोच और सपोर्ट स्टाफ आता है।
वेल, मैं समझ सकता हूं कि गावस्कर साहब क्या कहना चाह रहे हैं। ज़रूर साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, हर जगह ये उम्मीद थी कि भारतीय टीम मुकाबले जीत सकती है, श्रृंखलाएं जीत सकती है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब उसमें टीम सिलेक्शन को लेकर काफ़ी सवालिया चिन्ह उठे हैं, तो इसी वजह से शायद उनका मानना है कि अगर आप यहाँ भी नहीं जीते, जहाँ लगता है कि सबसे कमज़ोर ऑस्ट्रेलियन साइड आप खेल रहे हैं, तो फिर कप्तान कोच में कुछ बदलाव होना चाहिए। मुझे लगता है थोड़ी सी जल्दी है, क्योंकि टेस्ट क्रिकेट की अगर आप बात करें तो अगली टेस्ट श्रृंखला वर्ल्ड कप के बाद है और छः महीने में अगर आप वर्ल्ड कप खेलने वाले हैं तो क्या आप जो इस कश्ती पे टीम सवार है, क्या आप उसको हिलाना चाहेंगे? क्या उसको would you like to rock the boat? I won't. मुझे लगता है कि अभी आप विराट और रवि शास्त्री जी के साथ ही जुड़े रहिए। अगले छः महीने उनमें जब आपने इतना निवेश किया है तो उनके अंदर ही निवेश करते जाइए, irrespective of what happens in Melbourne and Sydney. तो मैं तो नहीं समझता कि बदलाव की ज़रूरत भी है या फिर कहीं गुंजाइश भी।
नहीं, हो सकता है आपकी बात सही हो, क्योंकि वर्ल्ड कप अगर भारत को खेलना है तो आप इस तरह से कप्तान या कोच बदल तो नहीं सकते, लेकिन यह जरूर हो सकता है कि कप्तान और कोच को जो एब्सोल्यूट पावर्स दी गई हैं, अगर अगर आपने कहा कि मेलबर्न भी हार जाए, सिडनी भी हार जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे लगता है फर्क पड़ना चाहिए। अब जबकि टीम वहां पर आराम कर रही है, प्रैक्टिस तेईस तारीख से शुरू करेगी, हम और आप मिलकर आज चुन लेते हैं मेलबर्न टेस्ट मैच के लिए ग्यारह। हालांकि सुनील गावस्कर के हिसाब से दो बदलाव होने चाहिए, मुरली विजय और मयंक अग्रवाल ओपन करें, उनकी टीम से उमेश यादव बाहर, अश्विन अंदर और केएल राहुल की जगह मयंक अग्रवाल। लेकिन आपकी टीम क्या है, फटाफट जाएं यूट्यूब पर, हमारे चैनल स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें। आज रात आठ बजे का एजेंडा यही है, मेलबर्न टेस्ट मैच के लिए क्या होनी चाहिए भारत की प्लेइंग इलेवन, हम सब मिलकर चुनते हैं। यूट्यूब पर जाकर स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन की घंटी को बजाना है। आठ बजे अपनी टीम के साथ तैयार रहिए, सवाल भी आपके लिए जाएंगे, बहस होगी गर्मा गर्म।